आज मैं बात करने वाली हूँ माँ के बारे में। वे माँ जिन्होंने अपनी खूबसूरत Acting से हिंदी सिनेमा में माँ के रोल को जिंदा कर दिया, जिनकी Acting देख दर्शक भी रो पड़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हिंदी सिनेमा की मशहूर अभिनेत्री निरूपा रॉय जी की, जिन्होंने दीवार फिल्म में अमिताभ बच्चन की माँ का रोल बहुत ही खूबसूरती से निभाया था। उस समय इनके डायलॉग को भी लोग बहुत पसंद करते थे और आज भी करते हैं। साल 1950 में जन्मी फरीदा जलाल जी, जिन्होंने बॉलीवुड की सबसे हिट मूवी दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में काजोल की मां का रोल किया। यही नहीं, टीवी और बड़े पर्दे पर अपने साइड रोल से भी दर्शकों का मन जीतती रहीं। रीमा लागू, जिनका जन्म 1958 में हुआ था और 2017 में इनका निधन हो गया था। इन्होंने बॉलीवुड की कई हिट फिल्मों में काम किया। हम साथ साथ हैं, हम आपके हैं कौन, आशिकी, वास्तव और कुछ कुछ होता है में माँ के रोल को अपनी Acting से जिंदा किया, जो कि दर्शकों को बहुत पसंद आया। आज इनके ना होने पर भी बॉलीवुड और दर्शक के बीच में आज भी ये जिंदा हैं। करण अर्जुन फिल्म में माँ का रोल करने वाली राखी गुलजार, जिनका डायलॉग मेरे करण अर्जुन आएंगे, जो लोगों की जुबान पर आज भी आ जाता है। इस मूवी में माँ का रोल कर दर्शकों का मन अपनी Acting की खूबसूरती से जीत लिया। बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्री किरण खेर, जिन्होंने अधिकतर फिल्म में माँ का ही रोल किया, कभी शाहरुख खान तो कभी अक्षय कुमार की माँ बनी। इन्होंने माँ दा लाडला बिगड़ गया में माँ का रोल कर अपने फैंस का दिल जीत लिया था और आज भी ये अपने फैंस के बीच बहुत मशहूर हैं। ऐसी ही तमाम फिल्मी जानकारी के लिए आप देखते रहिए सरल भारत न्यूज़। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।